प्रकरण चौथा, दिव्य दृष्टि। लंदन से एक मासिक पुस्तक अंग्रेजी में निकलती है। उसमें अनेक अद्भुत अद्भुत बातें रहती हैं। विशेष करके आध्यात्म विद्या से संबंध रखने वाली बातों की चर्चा उसमें रहती है। उसके एक अंक में दिव्य दृष्टि का एक विचित्र उदाहरण हमने पढ़ा है, उसे थोड़े में हम लिखते हैं। दिव्य दृष्टि से हमारा मतलब उस दृष्टि से है जिसमें किसी चीज़ के अवरोध से बाधा न पहुँचे। पदार्थों का सन्निकर्ष चक्षुरेंद्रिय से होने ही से उनका चाक्षुष ज्ञान होता है। यह सर्वसम्मत मत है, पर इसमें अब परिवर्तन की जरूरत जान पड़ती है, क्योंकि किसी किसी विशेष अवस्था में सन्निकर्ष, संग या योग न होने से भी पदार्थों का ज्ञान हो सकता है। एलिस नाम के एक आदमी के घर पर एक बार तीन आदमी बैठे थे। उनके नाम है फेल्टन, मोरले और गिट्स। इन लोगों को मैस्मेरिज्म अर्थात अध्यात्म विद्या से बहुत प्रेम है। इन्होंने दृष्टि विषयक एक विचित्र तजुर्बा करने की मन में ठानी। मोरले को एक आराम कुर्सी पर बिठलाकर फेल्टन ने उस पर पाश देना शुरू किया। थोड़ी देर में मोरले सो गया, अर्थात उसे आध्यात्मिक निंद्रा आ गई। इसके बाद वह सचेत किया गया और उसके सिर के पीछे एक किताब खोली गई। किताब में फ्रेडरिक द ग्रेट नामक बादशाह की जिंदगी का हाल था। जो पृष्ठ खोला गया उसमें एक लड़ाई का चित्र था। कितने ही मरे और घायल सिपाही पड़े हुए दिखलाई गए थे। मोरले से पूछा गया, तुम क्या देखते हो? उसने कहा, मैं एक तस्वीर देख रहा हूँ जिसमें बहुत से सिपाही इधर उधर पड़े हुए हैं। इस बात को सुनकर कमरे में जितने आदमी थे सबको आश्चर्य हुआ। इसी तरह की एक और तस्वीर के विषय में भी उससे प्रश्न किया गया। इस तस्वीर को भी उसने पहचान लिया। याद रहे, यह तस्वीर उसकी आंखों के सामने न थी, बल्कि उसके पीछे सिर की तरफ थी। मानो मोरले की आंखों उसके सिर के पीछे थी, चेहरे पर नहीं। इसी तरह और भी उसकी कई परीक्षाएं हुई और प्रायः सब में वह पास हो गया। जो तस्वीर उसको दिखलाई जाती थी वह उसकी पीठ की तरफ सिर के कोई गज भर के फैसले पर रखी जाती थी, बहुत पास भी नहीं। तिस पर भी वह उसे पहचान लेता था। इसके बाद और तरह से भी उसकी परीक्षा लेना निश्चय हुआ। मोरले से कहा गया कि गेट्स कमरे के बाहर चला गया है। यह कथन झूठ था। गेट्स कमरे के भीतर ही था, पर मोरले ने इस बात पर विश्वास कर लिया। उस कमरे में एक घड़ी लगी थी। गेट्स उसके सामने इस तरह खड़ा हो गया, घड़ी उससे ढक गई, अर्थात घड़ी का डायल उसकी पीठ के पीछे हो गया और उसके कांटे लोगों की नज़र से छिप गए। तब मोरले से पूछा गया, बतलाइए क्या वक्त है?
मोरले ने दीवार पर लगी हुई घड़ी का वक्त ठीक ठीक बतला दिया। गेट्स इस घड़ी के सामने खड़ा था, पर मोरले की दृष्टि से वह लोप था अथवा वह पारदर्शक हो गया था। इसके बाद मोरले से एलिस बातें करने लगा और गेट्स तथा फेल्टन जरा देर के लिए कमरे के बाहर चले गए। बाहर जाकर उन्होंने अपने कोट परस्पर बदल डाले। फेल्टन ने गेट्स का कोट पहना और गेट्स ने फेल्टन का। यह करके वे फिर कमरे के भीतर आए। गेट्स ने क्या किया कि फेल्टन का कोट पहने हुए वह कमरे में इधर उधर घूमने लगा। यह उसने इसलिए किया जिसमें मोरले की नज़र उस पर पड़े। मोरले इस समय एलिस से बातें कर रहा था, पर गेट्स को देखते ही वह कह कहा मार कर हंस पड़ा। उसने गेट्स को तो न देखा, पर फेल्टन के कोट को जो गेट्स के बदन पर था देख लिया। जब मोरले की हंसी रुकी तब एलिस ने पूछा, मामला क्या है, क्यों इतने जोर से हंसे? उसने कहा, अजी वह कोट निराधार आकाश में उड़ रहा है, क्या तुम्हें वह नहीं देख रहा पड़ता? तुम अजब आदमी हो, क्या तुम अंधे हो? मतलब यह कि मोरले ने गेट्स को तो नहीं देखा, क्योंकि पूर्व वासना के अनुसार वह उसकी दृष्टि से अदृश्य हो चुका था। उसे उसने देख लिया, इसी से उसको कोट निराधार मालूम हुआ। तब उसका ध्यान फेल्टन की तरफ आकृष्ट किया गया। उसने गेट्स का कोट पहन रखा था। वह कोट मोरले को नहीं देख पड़ा। मोरले ने फेल्टन को सिर्फ कमीज पहने देखा। इस तरह और भी कितनी ही परीक्षाएं हुई। मोरले की नज़र से चिड़िया, मोमबत्तियाँ, तंबाकू, बिल्ली और एक स्त्री, सब चीज़ें सिर्फ झूठ विश्वास दिलाने ही से अदृश्य हो गई। एक स्त्री कमरे में आ गई थी। उसके बारे में मोरले से कहा गया कि वह चली गई। इस पर उसने विश्वास कर लिया और वह स्त्री सचमुच ही उसकी नज़र से गायब हो गई। यहाँ तक कि मोरले जब आराम कुर्सी से उठकर दूसरी जगह जाने लगा, तब रास्ते में उस स्त्री के पैर से ठोकर खाकर गिरने से बचा। आध्यात्मिक निद्रा से जगने पर मोरले की यह विलक्षण शक्ति जाती रही। इन परीक्षाओं से सिद्ध होता है कि जगत के मिथ्या होने का उपदेश जो वेदांत देता है वह बहुत दुरुस्त है। इस संसार के सारे पदार्थ मायामय है, केवल कल्पना प्रस्तुत है, उनमें कुछ भी सार नहीं। सब चीज़ों का अस्तित्व केवल ख्याली है। उस ख्याल को किसी तरह दूर कर देने से वे चीज़ें भी आदमी की दृष्टि से प्रभाव को प्राप्त हो जाती है। जिसका यह ख्याल दृढ़ हो जाता है कि जगत सचमुच ही मिथ्या है और उसमें जितने पदार्थ है सचमुच ही काल्पनिक है, वह दिव्य दृष्टिमान हो जाता है। जड़ पदार्थों का व्यवधान उसकी दिव्य दृष्टि को बाधा नहीं पहुंचा सकता। मार्च 1906।